मैं ना इसका फॉर्मेट बनाऊंगा। आपके सामने जो क्वेश्चन है ना, आपके सामने आपके बुक का ही क्वेश्चन है। जिन बच्चों के पास बुक है, चाहे बच्चा किसी भी मतलब कि जिसके पास जे आर मोंगा है, उसका इलिस्ट्रेशन दे रखा है, उसको मैंने क्वेश्चन नंबर वन नाम दे दिया। मैं आपके सामने ना इसका एक वर्किंग नोट बनाऊंगा। अगर सबने क्लास ले रखी है पुरानी वाली तो आपको लगेगा सर ये तो हमारा हो जाएगा बड़ा इजीली। तो चलिए फटाफट से वर्किंग नोट देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चन में, पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में कहता है कि मोनिका लिमिटेड है जिसका फॉर्म्ड है an authorise capital of rupees आपका फाइव लाख। तो ऑथराइज कैपिटल दे रखा है सर आपको, और ऑथराइज कैपिटल कितने का है? पाँच लाख का, रुपीस पाँच लाख। और कहता है कि इशू किए हमने दो लाख शेयर, और इसने कहा मैंने इशू कर दिए दो लाख शेयर रुपीस टू लाख का। अब याद रखिएगा ऑथराइज कैपिटल का कोई काम ही नहीं होता। और कहता है ये कि आपका equity share at par payable और इक्विटी शेयर पार पेबल है, ये नहीं बताया कितने का, इसका कैटेगरी बता दिया गया, आपको पता करना होगा। मैं इसे हटा देता हूं यहां से। इसके अंदर गिवन है आपका पच्चीस रुपए एप्लीकेशन, पैंतीस अलॉटमेंट, फर्स्ट पे बीस, और लास्ट कॉल कितने का है, फाइनल कॉल। तो आप जोड़ेंगे तो पच-, कितने हो गए ये सौ रुपए का है। कहता है नेसेसरी journal entry करना है, तो देखिए ये तो सिर्फ और क्या हो गया, बेसिक सा एंट्री हो जाएगा ये। तो जो एंट्री आपसे होता जाएगा मैं समझाता जाऊंगा। आंसर ऑल्दो आपके इलस्ट्रेशन के गिवन है, और आंसर जब आपको गिवन है तो आप खुद भी कर सकते हो, इस बात का ध्यान रखना। क्योंकि जे आर सर इस क्वेश्चन वाली पीडीएफ में आपने कौन सी बुक के क्वेश्चन सारे जे आर, देखो मैंने कहा कि हम जो पढ़ेंगे ना, आपको ये नहीं लगना चाहिए कि कुछ अलग पढ़ रहे हो, और ऐसा भी नहीं लगना चाहिए कि सिलेबस हो रहा है नहीं हो रहा। पूरे दिल्ली के अंदर जो du के बच्चे हैं, मात्र एक ही बुक है इसका, वो है जे आर मोंगा, जो बच्चे प्रेफर करते हैं। अब इसी में से तैयारी करते हैं, तो वो पूरी बुक तो हम कर ही रहे हैं, पहली बात। दूसरा, साथ के साथ जो टेन ईयर है, जैसे चैप्टर खत्म होगा फिर हम टेन ईयर करेंगे। तो हम दो चीज़ों को लेके चल रहे हैं, ध्यान दीजिए। एक तो पूरी की पूरी हम जे आर मोंगा बुक, जो भी क्वेश्चन दे रखे हैं मैंने पीडीएफ में मैं दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं स्लाइड में दे देता हूँ क्वेश्चन में, उससे आपका बेनिफिट होता है कि ये हर बच्चों को मैं एक ही सजेशन दूंगा कि आप ना बुक जरूर बाय करें। पाँच सौ और छः सौ रुपये के अगर चक्कर में रहेंगे ना तो फिर आपका नुकसान होगा, क्योंकि बुक के अंदर और भी चीज़ें मटेरियल होती है।
जैसे थ्योरी हो गया, पढ़ लिया आपने, कुछ एंट्री आपने रिवाइज कर लिया, आपने नोट कर लिया, आपने मार्क कर लिया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ पे पॉसिबल नहीं है। और वो बुक तो आपकी अगले साल फिर से बिक जानी है या जो भी है, बेचने के लिए नहीं, मैं कह रहा हूँ बुक आपके पास हार्ड कॉपी होना चाहिए। बाकी मैंने कहा, आप देखेंगे अपने बुक का इलिस्ट्रेशन नंबर वन उठाइए, जिनके पास बुक है, वो चेक कर सकते हैं कि इलिस्ट्रेशन नंबर वन और इलिस्ट्रेशन नंबर वन में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है? अब चलिए, अभी तक मैंने बुक का हेल्प नहीं लिया था बिल्कुल भी और सीधा सीधा कर रहे थे। अब आ जाते हैं सर, ये वाला सवाल, अब कितने बच्चे जितने भी लाइव हैं और ऑफलाइन वाले भी बच्चे तो कह रहे हैं कि सर ये तो हम कर लेंगे, अब लाइव वाले भी बता दें ये हो जाएगा नहीं हो जाएगा। और जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए उनको पहले पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी, तब आगे आपको समझ में आएगा। हाँ जो भी मुझे सॉल्व करना है मैं बताता जाऊँगा, उसकी चिंता मत करो आप। अभी भी बच्चे पूछ रहे हैं कौन सा बुक लेना है। Sir J R Monga, J R Monga जो आपका सेमेस्टर वन में था, फंडामेंटल ऑफ corporate account के नाम से है। चलिए सर दूसरे सवाल पे चलते हैं। एक और सवाल आपके सामने, दो करा दो। मैं सारे सवाल आपके सामने दिखाऊँगा जो पीडीएफ में दिया है, आप जब यस बोलोगे तभी मैं आगे बढ़ूँगा। कहता है पहवान एक्टिविटी लिमिटेड है कोई, सॉरी एक्टिवेशन लिमिटेड है, nominal capital. Sir nominal capital का मतलब क्या होता है? एक ना मेरे माइंड में एक क्वेश्चन खटक गया पिछले वाले सवाल को देख के। आप शेयर एप्लीकेशन में बैंक में पेमेंट कितना लोगे बता सकता है कोई बच्चा? फटाफट बताइए। Bank account debit to share application, पहली एंट्री मैं सोच रहा हूं पूछ ही लूं, कौन बताएगा जल्दी बताइए। Bank account debit to share application कौन बताएगा फटाफट बताइए। पहली एंट्री बच्चों ने सबने दबा के जवाब दिया पचास लाख। आंसर देखिए, ये दो लाख क्या है, रुपए है। पहले हम अपन सौ से डिवाइड करेंगे, फिर ये बनेगा दो हजार। अब जो एंट्री आएगा दो हजार और गुणा में पच्चीस, तो पच्चीस दूनी, इसलिए मैंने पूछ लिया, रुपीस में है वो, ये कॉमा लगा रखा है ना, रुपीस है ये, मैंने लिख दिया था ना वहां तो रुपीस में।
रवि ने जवाब दिया पचास हज़ार। बैंक अभी भी बच्चे लगातार बोले जा रहे हैं, सर, बैंक में पचास लाख रुपए लिखो। पाँच लाख? पाँच लाख तो नहीं होगा ना? देखिए, सामने लिख रखा है मैंने। शेयर लिखा है, वो थोड़ा सा मैंने यहाँ लिख दिया था अमाउंट आपके लिए, आपके हेल्प के लिए मैंने लिख दिया था, ये रुपीस का सिंबल है, वहाँ मिसिंग था तो आप इधर देख लीजिए। मैं तो वहाँ से पूछ रहा हूँ, ठीक है? तो अगर आपको रुपीस में दे रखा होगा तो पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा नंबर में, फिर मल्टीप्लाई करेंगे, इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है। चलिए, नॉमिनल कैपिटल किसे बोलते हैं? ऑथराइज कैपिटल को बोलते हैं सर। नॉमिनल कैपिटल बोलते हैं ऑथराइज कैपिटल, इसका कोई काम ही नहीं होता। कितने दे रखे हैं यहाँ पे? पचास लाख। अभी कोई हैंड रेज का जवाब नहीं। बच्चे कह रहे हैं सर दस से होगा या सौ से होगा? हे भगवान, यहाँ पे इसका टोटल सौ हो रहा है ना? मैंने सौ से ही किया है। अच्छा ये पूछ रहे हो, मैंने सौ से ही किया है, वो डिवाइड मेरे माइंड में था, मैंने इससे किया है, ठीक है। चलिए, कहता है equity share ten rupees each होगा, इशू हमने करे दो लाख शेयर पेबल एट, अब यहाँ पे इशू कह रहा है कि हमने कितने शेयर किए हैं? दो लाख। ये रुपीस में नहीं है शायद ना, ये नहीं है रुपीस में, अलग कह रहा है ना कि ये ईच होगा तो मतलब ये रुपीस में नहीं है। तो आपका इशू, इशू कितना है? दो लाख। पेबल कहता है ढाई रुपए एप्लीकेशन पे, और क्या कहता है? ढाई रुपए अलॉटमेंट पे और पांच रुपए फाइनल कॉल, ठीक है। All money payable on allotment was duly receive, one share holder कहता है सारे पैसे ड्यूली रिसीव हो गए, one share holder fail to pay due on allotment पच्चीस सौ शेयर, सब मिल गए, बस अलॉटमेंट पे एक व्यक्ति था जिसके पास पच्चीस सौ शेयर थे, वो फेल हो गया। आगे कहता है while another share holder who hold two thousand share paid for share write up, कहता है कि वाइल अनदर शेयर होल्डर, एक व्यक्ति ऐसा था जिसके पास दो हज़ार शेयर थे, paid for the share write up in full, कहता है भैया यहीं पे एक व्यक्ति ऐसा था जिसके पास दो हज़ार शेयर थे, उसने फुल दे दिए। फुल का मतलब इसने यहां का तो पैसा दिया और आगे का भी दे दिया। Make necessary journal entry of the company books, record the above transaction allotment share, show the company balance sheet, ignore the interest calls in arrear and calls in advance. तो अभी हम बैलेंस शीट का बात नहीं करेंगे, पहले तो हम बेसिक बेसिक एंट्री की बात करेंगे, फिर एक साथ बैलेंस शीट की बात करेंगे। अब journal entry कुछ बच्चों को डाउट हो सकता है कि सर इसका मतलब क्या हुआ ये वाला पॉइंट। तो पहली एंट्री क्या होगी sir? Bank account debit To share application कितने? 2.5 इंटू दो लाख। सर पाँच लाख रुपए। अगली entry share application to equity share capital कितने? Share allotment to equity share capital कितने? ये भी पाँच लाख। अब जब बैंक में पेमेंट लेने जाएँगे तो एक व्यक्ति पैसा नहीं देगा। कितने? ढाई सौ इंटू में टू पॉइंट, पच्चीस सौ इंटू में टू पॉइंट फाइव। तो पाँच लाख आने थे माइनस में, ये हो गया। और एक व्यक्ति एक्स्ट्रा दे जाएगा, एक्स्ट्रा यहाँ का नहीं दे सकता, एक्स्ट्रा आगे का देगा। तो दो हज़ार गुणा में दस, पाँच। तो सर दस हज़ार यानी पाँच लाख दस में से पच्चीस सौ इंटू ढाई करेंगे तो कितने होंगे? बताइए। पच्चीस सौ इंटू ढाई,
छः हज़ार दो सौ पचास।
छः हज़ार दो सौ पचास। तो यहाँ पे जो आएगा वो आएगा कितना? दस हज़ार में छः हज़ार दो सौ पचास गए तो आपका आ जाएगा सैंतीस सौ पचास। तो पाँच लाख, यहाँ पे बहुत बच्चों को ना कंफ्यूजन हो सकता है। कॉल्स इन एरियर कितना आएँगे? सड़सठ सौ पचास। एडवांस एडवांस आएगा दस हज़ार। टू क्या आएगा सर? शेयर अलॉटमेंट कितने आएँगे शेयर अलॉटमेंट में? पूरे पाँच लाख दस हज़ार। नहीं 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 गड़बड़ हो गई। मैं इस एंट्री को दोबारा करना चाहूँगा। थोड़ा बड़ा बड़ा। देखिए, बैंक में आने थे पाँच लाख, इसमें से एक व्यक्ति ने बोला, मैं एडवांस दूँगा तो उसके प्लस हो गए दस हज़ार, माइनस हो गए सड़सठ सौ पचास। इसकी डिटेल ये कैसे आया सर? दो हज़ार गुना में ये कैसे आया सर? पच्चीस सौ गुना में टू पॉइंट, समझे? अकाउंट डेबिट अकाउंट डेबिट। अगली बात करते हैं। एरियर कितना था? तो एरियर डेबिट हो जाएगा, एरियर अकाउंट डेबिट। सर यहाँ पे अगर माइनस प्लस करते हैं तो पाँच लाख कितना आ रहा था? सैंतीस पचास। एरियर कितना है? सड़सठ पचास। और टू शेयर अलॉटमेंट में कितने जाएँगे? दस लाख, सॉरी पाँच लाख। एरियर में कितने जाएँगे? पाँच लाख। और टू टू किसमें जाएगा सर? एडवांस। ये एडवांस दिया ना यहाँ तो, कॉल्स इन एडवांस, यहाँ कितना चला जाएगा? दस हजार। अब शेयर आगे की बात करते हैं। Share final call to equity share capital, final call to equity share capital कितना होगा? दस हजार। Final call equity share capital पाँच इंटू में यानी दस लाख, दस लाख। अब जब बैंक में पैसे लेने आएँगे तो दस लाख आने थे, जिसमें से फेलियर नहीं देगा कौन? ये वाला नहीं देगा ना, तो ढाई सौ पच्चीस सौ इंटू में पाँच कितने हो गए? पच्चीस सौ इंटू में पाँच कितने होते हैं? बारह सौ, बारह पाँच सौ माइनस कर देंगे जिसने पहले एडवांस दे रखा था, कितने? दस हजार। तो दस लाख में से बाईस माइनस हो जाएगा तो नौ लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ। Calls in arrear, calls in arrear बारह पाँच सौ, calls in advance, calls in advance दस हजार और टू शेयर फाइनल कॉल। देखो सवाल बड़ा आसान था ये, लेकिन कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन था। कितना आ रहा है? किससे मल्टीप्लाई किया है? ढाई पाँच से ना? अच्छा ये सड़सठ पाँच सौ की जगह पे क्या आएगा? अच्छा ये गलत हो गया भाई, ये बासठ पचास आ गया, इसलिए मैंने नीचे लिख दिया है। ठीक है, वहाँ तो सही करा है मैंने टोटल। वैसे कह रहे मोनिका लिमिटेड पूरा नहीं है, तो डायरेक्ट एंट्री कर देंगे calls in arrear calls in advance, तो सीधा बैंक टू शेयर अलॉटमेंट कर देंगे नेट अमाउंट करके। भाई मुस्कान, आपके पास जे आर मोंगा टेक्स्ट एंड असाइनमेंट है, तो आपने सिर्फ पतली सी बुक खरीद रखी होगी, वो बहुत पुरानी बुक है, नई बुक खरीदें आप, नई बुक से काम चलेगा। पुरानी बुक वाले बच्चे पहले बता रहा हूँ, आपके एग्जाम में अगर कुछ भी ऊपर नीचे होता है तो उसके जिम्मेदार आप हैं। सिलेबस कहाँ का कहाँ आ गया। टेक्स्ट बुक जो कह रहे हैं ना असाइनमेंट वाला है, लेटेस्ट है आपके पास। तो J R Monga text and assignment है, समझ में नहीं आया, कवर पेज भेज देना, मैं बता दूँगा कौन सी बुक लग रही है आपकी। सर कॉल्स इन एरियर तो क्रेडिट होगा। अब देखिए कॉल्स इन एरियर बिल्कुल क्रेडिट होता है, नहीं कॉल्स इन एरियर तो हमेशा डेबिट ही होता है, क्रेडिट कब से होने लग गया? तो मैंने डेबिट किया, देखो यहाँ भी डेबिट किया एरियर और यहाँ डेबिट किया। डेबिट का मतलब हमें तो लेने हैं ना उनसे, तो कॉल्स इन एरियर डेबिट होगा। आप सबकी बुक कहाँ है? अगली क्लास में बुक लेके आना फिर, क्योंकि आज मैं भी बुक नहीं लाया। पीडीएफ नहीं मिलेगी आपको इसके क्वेश्चंस की, बुक लेके आओ अपनी। सिर्फ क्लास की पीडीएफ नोट मिलेगी आपको, वर्किंग नोट की, क्वेश्चंस के बिल्कुल नहीं देंगे, क्वेश्चन हटा के देंगे। बुक खरीदो अपनी। जे आर मोंगा, बुक का नाम है जे आर मोंगा। बताओ क्या दिक्कत आई इसके अंदर क्वेश्चन में? मेरे हिसाब से तो पूरा इसमें क्या इशू है प्रिंटेड में बताइए। आप नियर बाय शॉप पे कहीं भी ले सकते हो ज्योति, मोनिका लिमिटेड। अब देखो जितना हमारे पास जानकारी था ना, हो सकता है कुछ अमाउंट मेरा मिसिंग हो गया हो, टाइपिंग एरर, पर इस क्वेश्चन के हिसाब से ये देख लो। और बुक वाला भी आपको समझ में आ जाना चाहिए, अगर इनकेस बुक वाला नहीं आता तो वो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो अभी थोड़े बहुत एरर मान लेते हैं कि हो गया है उसमें क्वेश्चन में, मैं तो इस क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ और ऐसा कर रहा हूँ, तो ये तो मान लिए अब 99% तो सेम ही है, हम क्वेश्चन के हिसाब से चल ही रहे हैं। मुस्कान कह रही है सौ रुपये ईच दे रखा है वहाँ पे, आपके इसमें नहीं है, तो मैंने मान लिया ना सौ रुपये ईच तो बन ही गया। सर इलिस्ट्रेशन में पचास लाख है, आपको मैंने क्वेश्चन बदल तो दिया था वो वाला, आप उसकी चिंता मत करो, वो क्वेश्चन बदल दिया था जैसे मैंने कराया उसके हिसाब से आप देख लीजिए। पचास लाख वहाँ रुपीस का सिंबल नहीं दे रखा हो तो फिर पचास लाख ही लेंगे, ठीक है। अब पहले यहाँ की बात बताइए, इसमें कोई दिक्कत है तो इसमें बताइए कोई दिक्कत, फिर अगले सवाल पे चलें। बुक का नाम जे आर मोंगा, पूरा ही है ये, शॉर्ट फॉर्म नहीं है भाई, पूरा ही नाम है ये देखो, ये लिख लीजिए, और वीडियो जब रिकॉर्डेड मिलेगा तो आपको मिल जाएगा ये। अगले सवाल पे चलते हैं। हम्म बताइए। हाँ तो तो फाइनल कॉल पे तो फेल होगा ही ना। तो ऐसा कहाँ लिखा है कि अगर शेयर होल्डर का नाम नहीं है तो फाइनल पे फेल नहीं होगा? मैंने कहा था कि वो पिछले दो शेयर होल्डर हो तो जुड़ के होगा, वो बात अलग थी, यहाँ पे बात अलग है। क्या? कितना आएगा? नाइन सेवन सेवन आएगा। ये क्या आएगा? डबल ज़ीरो। चलिए। कॉल्स इन एडवांस में टेन के कैसे आए? लिखा हुआ है कॉल्स इन एडवांस में टेन के, ये रहा, यहाँ पे एडवांस था, यही उठ के यहाँ आ गया।